मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, आपका स्वागत करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल से उपाय। राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे कि ऐसा विशेष और साधारण सा भी उपाय जो आपके जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या को बस चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 21 जनवरी 2024। पौष शुक्ल एकादशी पर चंद्रमा वृष राशि और रोहिणी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 3, शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ दिशा रहेगी ईशान यानी कि नॉर्थ ईस्ट। राहु काल रहेगा शाम को चार बजकर इकतीस मिनट से लेके शाम को पांच बजकर इक्यावन मिनट तक। भद्रा रहेगी, वो भद्रा जिसमें शुभ कार्य वर्जित माने जाते हैं, लेकिन ठहरिए, ये रहेगी सुबह सात बजकर तेईस मिनट से लेके शाम में सात बजकर छब्बीस मिनट तक। लेकिन ये भद्रा स्वर्ग की है, इसका पृथ्वी लोक पर अशुभ प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए शुभ कार्य, पूजा पाठ, धार्मिक अनुष्ठान किए जा सकते हैं। और दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को बारह बजकर ग्यारह मिनट से लेके दोपहर को बारह बजकर चौपन मिनट तक। ये विशेष अभिजीत मुहूर्त है, संडे का दिन है, रविवार का, और इस दिन नारायण के लिए सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त माना जाता है, जब ठीक सूर्य सर के ऊपर होता है। अभिजीत विशेष क्या है? क्योंकि रोहिणी नक्षत्र है इसलिए रोहिणी पर्व है, विशेष माना जाता है। और पौष पुत्रदा एकादशी है। साल में दो पुत्रदा एकादशी आती हैं, एक आती है श्रावण में और उससे पहले पौष महीने में। जो श्रावण की पौत्र, पुत्रदा एकादशी होती है वो रक्षाबंधन से 4 दिन पहले आती है, और ये जो आती है पौष की एकादशी शुक्ल पक्ष की, ये बड़ी विशिष्ट मानी जाती है। संतान से संबंध होता है इसका विशेष। 6 महीने का अंतराल होता है दोनों पुत्रदा एकादशियों में। और पौष एकादशी पर विशेष रूप से भगवान नारायण के पूजन का विधान है और नारायण का शंख से संबंध बहुत खास माना जाता है पौष में। और ऐसे में आपको बताएंगे विशेष उपाय में कैसे संतान और सभी परिजनों के अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति कैसे होगी, यानी कि संतान पुत्रदा का जो संबंध है वो संतान से ही है, और खास पूरे परिवार की हेल्थ अच्छी कैसे होगी, उसके लिए आपको भविष्यफल आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं विशेष भविष्यवाणी के राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, लोग आपसे बहुत प्रभावित हो सकते हैं। आर्थिक पक्ष भी आपका सुधरने के सुंदर योग हैं। दोस्तों की पार्टी में आप एंजॉय भी कर पाएंगे। संडे है, करनी भी चाहिए। घरेलू काम के प्रति परिजनों से आपको तारीफ भी मिल सकती है। स्टूडेंट्स को एग्जाम से रिलेटेड कोई खुशखबरी मिलने की संभावना भी है। संडे का दिन है तो कोई ना कोई न्यूज़ ज़रूर मिलेगी और सरकारी एग्जाम संडे को ही होते हैं ज़्यादातर, कॉम्पिटिटिव। ऐसे में मेष राशि वालों एक छोटा सा उपाय कर लीजिए, वो ये कि गाय को मीठी रोटी, चाहे शक्कर की या गुड़ की, ये खिला दीजिए। शुभ अंक आपके लिए तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। बात करेंगे राशि नंबर दो वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों, आपका आर्थिक क्षेत्र जो है वो मजबूत बना रहेगा, स्पेशली बिजनेसमैन का। नए कार्यों में आपकी रुचि भी बढ़ सकती है। घरेलू माहौल भी आपका खुशनुमा बना रह सकता है। दोपहर के समय परिवार के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, बाहर लंच का भी मजा ले सकते हैं। लाभ के अनेक मौके भी मिल सकते हैं। लंबित काम भी आज पूरे होने की संभावना है और कारोबारी प्रगति के सुंदर योग बन रहे हैं आपके लिए। दिन अच्छा है, पूरा लाभ उठाइए। ऐसे में वृष राशि वालों एक छोटा सा उपाय कर लीजिए, वो ये कि किसी धर्मस्थल में गेहूं दान कीजिए। शुभ अंक आपके लिए नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों, बड़ी कंपनी से कारोबारी डील मिलने के योग हैं। घर पर अचानक मेहमान भी आ सकते हैं। आप रिश्तों को सुधारने का पूरा प्रयास भी करेंगे। दोस्तों के साथ भी आपके संबंध सुधर सकते हैं और फ्रेंड्स की मदद से खास काम भी आपके निपट सकते हैं। एक छोटा सा उपाय कर लीजिए मिथुन राशि वालों, पूजा घर में लाल तेल का दीपक जलाइए। शुभ अंक आपके लिए आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, आज कुछ विचारों में आप खोए रह सकते हैं। इससे खास मौके हाथ से निकल सकते हैं, सावधानी बरतिए इस बारे में, हाथ से ना निकले खास मौके। रुके हुए घरेलू काम आज आप मन लगाकर पूरे कर पाएंगे। वाद विवाद में पड़ने से आपको बचना होगा, ये सलाह है आपके लिए। आय के नए स्रोत भी बढ़ सकते हैं। पारिवारिक बुजुर्गों की सेहत पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, इस बारे में थोड़ा सा सतर्क रहें। और छोटा सा उपाय कर लीजिए, वो ये कि किसी भी मंदिर में लाल फूल चढ़ाइए। शुभ अंक आपके लिए पांच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। सिंह राशि वालों, आज तो कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है।
स्टूडेंट्स पढ़ाई में और पढ़ाई के प्रोसीजर में दोनों में बदलाव कर सकते हैं। घरेलू माहौल में कुछ आप परेशानी महसूस कर सकते हैं। खान पान को लेकर आपको बहुत सतर्क रहना होगा। ऐसा नहीं है कि आज संडे है, आउटिंग है तो आप बाहर ही पूरा तरह खाना खा लें, उसके लिए सतर्क रहें। शाम को परिवार के साथ में आप घूमने फिरने भी जा सकते हैं। एक छोटा सा उपाय कीजिए सिंह राशि वालों, मस्तक पर रोली से तिलक लगाइए, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की। कन्या राशि वालों, धर्म कर्म में रुचि भी लेंगे। कोई पुराना दोस्त आपसे मिलने आपके घर भी आ सकता है। बच्चों के साथ में शॉपिंग करने भी जा सकते हैं। बच्चों की पढ़ाई में आप उनकी मदद भी कर पाएंगे। नए काम के प्लान भी बनाएंगे और जो प्रेमी हैं उनके संबंध भी मधुर रहने के योग हैं। ऐसे में कन्या राशि वालों एक छोटा सा उपाय कर लीजिए, सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों दोस्तों के साथ में सैर सपाटे के लिए जा सकते हैं। गुस्से में किसी से बात करने से आपको बचने की मैं सलाह देता हूं। आज गुस्से को घर छोड़ दीजिएगा। पड़ोसी आपकी हरकतों का विरोध कर सकते हैं, इसलिए थोड़ी सी शांति बनाए रखना जरूरी है। हालांकि आपकी आर्थिक स्थिति जो है वो ठीक रह सकती है। कारोबारी सौदों में सफलता मिलने के भी सुंदर योग हैं। ऐसे में एक छोटा सा उपाय कीजिए तुला राशि वालों, जेब में लाल रंग का रुमाल रखिए। शुभ अंक आपके लिए नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। वृश्चिक राशि वालों कारोबारी यात्रा के योग बन रहे हैं। संतान से सुख प्राप्त हो सकता है आपको। स्टूडेंट्स की पढ़ाई बेहतर रह सकती है। जीवन में आर्थिक स्थिरता भी आ सकती है, इसलिए परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। घरेलू माहौल सुखी रह सकता है। सेहत में सुधार आने के भी योग हैं, तो संडे को एंजॉय कीजिए। और एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, वो ये कि मंदिर में लड्डू का प्रसाद चढ़ा दीजिए। शुभ अंक आपके लिए तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। धनु राशि वालों कारोबारी लाभ के सुंदर मौके मिलेंगे आपको, लाभ उठाइएगा इस चीज़ का। जीवन साथी की मदद से आपके जितने भी पेंडिंग काम हैं वो पूरे हो सकते हैं। खास लोगों से आपकी मुलाकात भी हो सकती है। सोचे हुए कामकाज भी पूरे हो सकते हैं। आर्थिक सफलता मिलने के भी प्रबल योग दिखाई देते हैं। तो जेब जो है वो खचाखच भरी रह सकती है आपकी, और संबंधों में सामंजस्य भी बना रह सकता है। ऐसे में धनुराशि वालों एक छोटा सा उपाय कर लीजिए। शिवलिंग पर तांबे के लोटे से जल चढ़ाइए। शुभ अंक आपके लिए छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी।
बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। मकर राशि वालों, घरेलू कामों में परिजन आपकी मदद कर सकते हैं। निजी बातें आपको साझा करने से बचना होगा, ये सलाह है आपके लिए, क्योंकि कोई भी आपका फायदा उठा सकता है। घर से बाहर निकलते समय अपने पर्स का, अपने वॉलेट का और स्पेशली लेडीज़ जो हैं वो अपने जो कैरी बैग है उसका ज़रूर ध्यान रखें, चोरी चकारी की संभावना भी बनती है। सामाजिक कार्यों के लिए आपको सम्मान भी मिल सकता है, स्पेशली वो लोग जो रिटायर्ड हैं उनके लिए। निवेश से लाभ के भी योग नजर आते हैं। तो ऐसे में मकर राशि वालों क्या उपाय करना है आपको, बस सौंफ के दाने जल प्रवाह कर दीजिए। शुभ अंक आपके लिए दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, माता से स्नेह प्राप्त होगा, इससे बड़ा तो उपहार होता ही नहीं है। मित्र जो हैं आपके मददगार साबित होंगे। अकस्मात लाभ के भी योग हैं। पिता की सेहत भी बेहतर बनी रहेगी। कार्यक्षमता में भी वृद्धि की संभावना है। दाम्पत्य भी सुखी रहेगा और छात्रों के लिए समय परफेक्ट है। तो यह है आपका लकी डे, पूरा लाभ उठाइए इसका। और ऐसे में कुंभ राशि वालों बस एक छोटा सा उपाय कर लीजिए, लाल रंग के कपड़े पहनिए बस। शुभ अंक आपके लिए दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। और अगर लाल रंग के कपड़े ना पहन पाएं तो कोई लाल रंग का कपड़ा ही जेब में रख लीजिए। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों, कारोबार संबंधी अनेक विचार मन में आएंगे। दोस्तों की सलाह से लाभ भी हो सकता है। घरेलू रिश्ते भी आपके मजबूत बने रहेंगे। संतान से कोई खुशखबरी भी मिलेगी और लोगों से मिलने जुलने और बातें करने से आपको लाभ भी हो सकता है। आइडियाज जरूर ग्रास्प कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय कर लीजिए, वो ये कि किसी ज़रूरतमंद को गुड़ का दान कीजिए। शुभ अंक आपके लिए छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का। वो विशेष उपाय जो संतान और सभी परिजनों को अच्छा स्वास्थ्य, अच्छी हेल्थ प्रदान करेगा। देखिए, पौष महीने की पुत्रदा एकादशी है। मैंने आपको बताया सावन में भी पुत्रदा एकादशी आती है, लेकिन ये जो पुत्रदा एकादशी है ये विशेष रूप से बहुत इंपॉर्टेंट है। कारण क्योंकि इसका संबंध एक तो स्वास्थ्य से बहुत ज़्यादा है, दूसरा शंख से बहुत ज़्यादा है। ऐसे में भगवान नारायण का पूजन करें, क्योंकि भगवान नारायण का ही आयुध है शंख, उसको लक्ष्मी का सहोदर भाई माना जाता है। तो ऐसे में संतान और सभी परिजनों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए, अच्छी हेल्थ के लिए भगवान नारायण का पूजन करें और शंख में पंचामृत भर लें और पंचामृत भरे हुए शंख से नारायण का अभिषेक करें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। ओम सुधा प्रदाय नमः। सुधा मतलब अमृत, तो अमृत को प्रदान करने वाले हे भगवान विष्णु, मैं आपको नमन करता हूं। इस मंत्र का जाप करें।
विष्णु सहस्त्रनाम अष्टोत्तरी से ये मंत्र है। आश्वस्त करता हूं आपको, संतान और सभी परिजनों की हेल्थ में निश्चित सुधार आएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।